अयोध्या में 5 दिसंबर को भूमि पूजन यानी शिलान्यास होने वाला है, जिसको लेकर राजनीति गरमाई हुई है। BJP पूरे तरीके से फ्रंट फुट पर खेल रही है और BJP इसके शिलान्यास के लिए भव्य तैयारी करवा रही है। उसके साथ ही कांग्रेस पहले तो विरोध करती हुई नजर आ रही थी, मगर अब कांग्रेस भी समर्थन में आती हुई नजर आ रही है। कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री KAMAL Nath ने बयान जारी करके पहले कहा था कि हम इसका समर्थन करते हैं और हर कोई चाहता है कि अयोध्या में मंदिर बनना चाहिए। KAMAL Nath के बयान के बाद एआईएमआईएम के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने KAMAL Nath पर तीखा प्रहार बोला था और कहा था कि KAMAL Nath और कांग्रेस चाहती है कि अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए। ये उनका पहला स्टेटमेंट नहीं है, बल्कि पहले से कांग्रेस का ये मंसूबा है कि अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए। कांग्रेस पर वार करते हुए ओवैसी ने आगे कहा कि हर प्रदेश से और हर मुख्यालय से कांग्रेस के मट्टी जानी चाहिए अयोध्या में मंदिर बनने के लिए। इसके बाद अब दिग्विजय सिंह का बयान आया है। दिग्विजय सिंह ने क्या कहा है वो आपको बता देते हैं। दिग्विजय सिंह ने अयोध्या पर बात करते हुए लिखा कि हमारी आस्था के केंद्र भगवान राम ही हैं और आज समूचा देश भी राम भरोसे ही चल रहा है, इसलिए हम सबकी आकांक्षा है कि जल्द से जल्द एक भव्य मंदिर अयोध्या राम जन्मभूमि पर बने और रामलला वहीं विराजे। स्वर्गीय राजीव गांधी जी भी यही चाहते थे। तो दिग्विजय सिंह का सीधे तौर पर कहना है कि हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द भव्य मंदिर अयोध्या में बनना चाहिए और वहां रामलला विराजें। और साथ ही उन्होंने जो है राजीव गांधी का जिक्र करते हुए कहा कि स्वर्गीय राजीव गांधी जी भी यही चाहते थे कि अयोध्या में मंदिर बनना चाहिए। आपको बता दें कि राजीव गांधी पर यह बार-बार सवाल उठते रहे हैं और ये आरोप लगता रहा है कि राजीव गांधी की सरकार में बाबरी मस्जिद के ताले खुले थे और कहीं ना कहीं राजीव गांधी की इन ताले खुलने में हिमायत थी। साथ ही ओवैसी ने लगातार कांग्रेस पर प्रहार करते हुए आरोप लगाया है कि कांग्रेस चाहती है बाबरी मस्जिद की जगह वहां पर मंदिर बनना चाहिए, ऐसा ओवैसी का कहना है। एआईएमआईएम के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने भी राजीव गांधी का जिक्र किया। राजीव गांधी का जिक्र करते हुए उन्होंने ट्वीट किया। उस ट्वीट में राजीव गांधी और नरसिम्हा राव पर आरोप लगाए। उन्होंने कहा राजीव गांधी और नरसिम्हा राव की वजह से बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया था। उनका कहना था कि बाबरी मस्जिद को शहीद करने में राजीव गांधी, नरसिम्हा राव और BJP और कांग्रेस का हाथ था, ऐसा ओवैसी का कहना है। साथ ही आपको बता दें कि ओवैसी लगातार आरोप लगाते रहे कि कांग्रेस की वजह से ये सब कुछ हुआ है और ओवैसी जो है BJP के साथ ही कांग्रेस पर हमलावर हैं। और आप दिग्विजय सिंह ने भी कह दिया कि राजीव गांधी भी यही चाहते थे वहाँ पर भव्य मंदिर बनना चाहिए। तो आप जो है असदुद्दीन ओवैसी, दिग्विजय सिंह और KAMAL Nath ने जो बयान दिया है और मंदिर पर जो पॉलिटिक्स चल रही है, इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं।